नमस्कार दोस्तों, आप सभी का फिर से स्वागत है आपके अपने YouTube channel CG job education में। कल हमने एक नया अध्याय लघुत्तम समापवर्त्य और महत्तम समापवर्त्य स्टार्ट किया था। ठीक है, मैंने लघुत्तम महत्तम क्या होता है इसके बारे में जो है अच्छे तरीके से बताया, उस पर आधारित कुछ प्रश्न किए। ठीक है, आइए आज फिर से हम कुछ और महत्वपूर्ण प्रश्न करते हैं जो कि अक्सर एग्जाम में इस तरीके से प्रश्न जो है पूछे जाते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर आठ देखते हैं। क्वेश्चन नंबर आठ क्या कहता है, वह छोटी से छोटी संख्या ज्ञात कीजिए जो तीन पाँच सात से पूर्णतः क्या हो, विभाजित हो और एक पूर्ण वर्ग भी होने चाहिए। ठीक है, तो छोटी से छोटी संख्या है ना, छोटी से छोटी संख्या अगर पूछती है तो बताया था मैंने कि छोटी से छोटी संख्या पूछे तो हमको क्या निकालना है, उसका LCM जो है निकालना है, है ना। तो संख्या जो भी दी गई है, यानी जो भी संख्या हमारी दी गई है, यानी तीन पाँच और सात, है ना, इसका हम क्या करेंगे, इसका हम जो है LCM निकालेंगे, यानी लघुत्तम समापवर्त जो है निकालेंगे। ठीक है, तो निकाल दीजिए, तो तीन पाँच सात तीनों गुणा हो जाएगा, तीन गुणित पाँच गुणित सात, ठीक है, तीनों जो है गुणा हो जाएगा। तो पाँच दिया पंद्रह, पंद्रह सत्ते एक सौ पाँच, तो कितना आ गया इसका लघुत्तम समापवर्तक एक सौ पाँच आ गया। अब अब हमको ये बताना है कि इससे पूर्णतः विभाजित हो और एक पूर्ण वर्ग भी हो, है ना। तो ये ये संख्या आई है, यह तो एक पूर्ण वर्ग नहीं है, है ना। इसमें क्या करेंगे तो ये पूर्ण वर्ग होगा। देखिए कोई भी संख्या पूर्ण वर्ग तब बनती है, है ना, जब उसका वर्ग कर देते हैं अपन, है ना। तो तीन है यहाँ पे, तीन पाँच और सात यहाँ पे है। तो यदि इसका हम एक एक जोड़ा और ले लें, मतलब एक तीन और ले लें, एक तीन एक पाँच और ले लें, एक सात और ले लें, है ना, तो अब क्या बन जाएगा, इसका जोड़ा बन जाएगा, है ना। ये इसका जोड़ा बन गया, ठीक है, पाँच इसका जोड़ा बन गया और ये सात जो है इसका जोड़ा बन जाएगा। मतलब ये क्या बन जाएगा, एक पूर्ण वर्ग बन जाएगा। इसको गुणा कर दीजिए तो 105 गुणित 105 आएगा, है ना, मतलब दो बार गुणा। तो ये कितना होता है, ये होता है ग्यारह हजार पच्चीस, ठीक है। तो इतना जो है आ जाएगा। देख लीजिए कौन सा ऑप्शन है आपका, सी ऑप्शन जो है सही हो जाएगा। ठीक है, तो इस तरीके से जो है हम बनाते हैं। ठीक है गाइस, तो इस तरीके से छोटी से छोटी संख्या पूछी जाए अगर, तो आपको क्या निकालनी है, लघुत्तम समापवर्तक जो है निकालनी है। उसके बाद आगे जो भी पूछा जाए वैसा करना है। ठीक है, चलिए इसके बाद अपन देखते हैं क्वेश्चन नंबर नौ। इसमें क्या बोला गया है, निम्न में से वह छोटी से छोटी संख्या कौन सी है, है ना, जिसे छः, नौ, पंद्रह और अट्ठारह से विभाजित करें तो जो है प्रत्येक स्थिति में चार शेष रहे। ठीक है, प्रत्येक स्थिति में क्या बचे, चार शेष बचे। तो ऐसा भी क्वेश्चन आता है, है ना। एक और क्वेश्चन आता है कि प्रत्येक स्थिति में अलग अलग शेष बचे, है ना। तो सारे के सारे क्वेश्चंस करेंगे अभी, कैसे बनाते हैं। तो देखिए सब छोटी से छोटी संख्या बोली है, यानी हमको क्या करनी है, हमको इसका सबसे पहले LCM निकालना है, है ना। सबसे पहले इसका क्या निकालना है, लघुत्तम समापवर्तक जो है निकालनी है। तो निकाल दीजिए, चलिए किसका किसका, छः का, नौ का, पंद्रह का और अट्ठारह का। ठीक है, क्या निकालना है हमको, LCM जो है निकालनी है। ठीक है, LCM यानी लघुत्तम समापवर्त निकालनी है। तो देख लीजिए कितना कितना आएगा, छः का, है ना, छः का इस तरीके से दो गुणित तीन हो जाएगा। ठीक है, नौ का, नौ का अपन तीन गुणित तीन लिख सकते हैं, है ना। पंद्रह का, पंद्रह का क्या हो जाएगा, तीन गुणित पाँच हो जाएगा। और अट्ठारह का क्या हो जाएगा, दो गुणित तीन गुणित तीन, तीन तीन नौ दूनी अट्ठारह, है ना। अब जाति में बड़ी घात लिखते हैं अपन, तो जाति में बड़ी घात क्या क्या हो जाएगा, दो की जाति में तो दो ही नजर आ रहा है हमारा, तो दो हो जाएगा गुणित तीन की जाति में तीन का घात दो है तो यानी नौ गुणित, और कौन सा दिया है, पाँच दिया है, तो ये पाँच का पाँच हो जाएगा। ठीक है, अब देख लीजिए नौ दूनी अट्ठारह, अट्ठारह पंचे नब्बे, तो ये हो जाएगा नब्बे इसका LCM. ठीक है, नब्बे क्या हो जाएगा, इसका LCM हो जाएगा। अब अब इसमें क्या बोला है कि प्रत्येक स्थिति में चार शेष रहे, है ना। तो देखिए जो भी संख्याएं, इसका LCM हमारा कितना आ गया अभी, नब्बे आ गया, है ना। LCM हमारा कितना आ गया यहाँ पे, नब्बे आ गया। अब यहाँ पे जो भी संख्याएं दी गई है छः, नौ, पंद्रह और अट्ठारह, है ना, अगर मैं इन सभी संख्याओं को प्रत्येक को नब्बे से डिवाइड करूं तो पूरे पूरा कट जाएगा क्योंकि उसका LCM है, है ना। लेकिन हमको क्या बताना है कि प्रत्येक स्थिति में चार शेष रहे। ठीक है, तो इस LCM में हम क्या कर देंगे, चार को जोड़ देंगे। अब चार को जोड़ते हैं तो ये कितना आ गया हमारा, 94 आ गया। ठीक है, अब यदि मैं उसको छः से डिवाइड करूं तो भी मेरा चार शेष बचेगा क्योंकि चार एक्स्ट्रा कर दिए अपन। नौ से डिवाइड करूं तो भी जो है चार शेष बचेगा, है ना। पंद्रह से करूं तो भी चार शेष बचेगा। इस मतलब प्रत्येक स्थिति में हमारा चार जो है शेष बच रहा है। ठीक है, तो वो छोटी से छोटी संख्या हमारा कौन सा हो जाएगा, तो वो छोटी से छोटी संख्या हमारा हो जाएगा 94। देख लीजिए सी ऑप्शन, इस तरीके से बनाएंगे अपन। ठीक है, आई होप सबको समझ में आया होगा। चलिए अब हम अपना अगला प्रश्न देखते हैं।
देखिए क्वेश्चन नंबर टेन आता है, ठीक है। टेन में क्या बोला गया है, वह बड़ी से बड़ी संख्या क्या है जो बत्तीस, चौंसठ, एक सौ बीस को पूर्णतः विभाजित कर दे और कुछ भी शेष न बचे, है ना, कोई भी शेष नहीं बचता है और पूरा जो है विभाजित कर देता है। तो इसमें देखिए बोला गया है बड़ी से बड़ी संख्या, है ना। बड़ी से बड़ी संख्या अगर बोले तो उस कंडीशन में हमको क्या निकालना रहता है, उसका महत्तम समापवर्तक या HCF जो है निकालना रहता है। तो संख्याएं हमारा कौन कौन सा दिया है, बत्तीस, चौंसठ और एक सौ बीस। इसका हमको क्या निकालना है, इसका हमको निकालना है महत्तम समापवर्तक। तो दो विधियां बताई थी मैंने महत्तम समापवर्तक निकालने की, ठीक है, तो निकाल सकते हैं। कौन कौन सी विधि बताई थी मैंने, आ, इस तरीके से ये एक भाग विधि थी, है ना, ये बत्तीस यहाँ पे कर देंगे, फिर ये चौंसठ कर देंगे, अगर पूरा पूरा डिवाइड हो जाता है बत्तीस दूनी चौंसठ होता है, फिर पूरा पूरा डिवाइड हो गया। अब इस बत्तीस को क्या करेंगे अपन, एक सौ बीस से डिवाइड करके देखेंगे, है ना, एक सौ बीस से तो पाँच से करेंगे तो पाँच दूनी दस, पाँच तीन पंद्रह, सोलह, ज़्यादा हो जा रहा है, है ना, ठीक है। तो कितने बार में जाएगा, चार में भी ज़्यादा जाएगा, तीन हो जाएगा, तीन बार में, तीन दूनी छः और तीन तिया नौ, इसको घटाएंगे तो ये हो जाएगा चार, और यहाँ से कितना आ जाएगा, बारह में दस घटा देंगे तो दो आ जाएगा, चौबीस। फिर से इसको कर, कर दीजिए बत्तीस को, तो एक ही बार में जा रहा है, चौबीस आ गया। अब कितना बच गया यहाँ पे, आठ बच गया। अब आठ को यहाँ से चौबीस से करेंगे तो तीन बार में चला जाएगा पूरा तरीके से, मतलब आठ, आठ ऐसी संख्या है जो इस पूरे को क्या करता है, जो है पूर्णतः विभाजित करता है। मतलब इसका जो महत्तम समापवर्तक है वो कितना आ गया, आठ आ गया। ऐसे भी आप निकाल सकते हैं। एक और विधि मैंने बताया था, है ना, पद में कॉमन एवं छोटी घात, है ना, वैसा वाला विधि भी आप जो है यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो देख लीजिए, पूर्णतः विभाजित कर दे और कुछ भी शेष ना बचे, तो आठ जो है यदि सबको विभाजित करेंगे तो आठ चौक बत्तीस, आठ अट्ठे चौंसठ, है ना, इस तरीके से ये भी जो है पूरा विभाजित हो जाएगा, है ना, आठ एकम आठ, फिर आठ पंचे चालीस, ठीक है, पंद्रह अट्ठे एक सौ बीस होता है। तो सभी जो है पूर्णतः विभाजित हो जाएंगे और शेष फल कुछ भी नहीं बचेगा। तो आठ हमारा क्या हो जाएगा, वह बड़ी से बड़ी संख्या हो जाएगा। तो इसलिए हमारा आंसर क्या आ गया, बी जो है आठ आ गया, ठीक है दोस्तों। इस तरीके से हम बनाते हैं। चलिए अब हम इसके बाद देखते हैं हमारा अगला क्वेश्चन, सेम टू सेम है ये भी, है ना। देख लीजिए इसमें क्या बोला गया है, वह बड़ी से बड़ी संख्या कौन सी है जिसमें 411, 684, 821 को भाग देने पर तीन, चार और पाँच जो है शेष बचे, ठीक है। तो इसमें देखिए, इसमें क्या बोला गया है, अलग अलग शेष इसमें बचा हुआ है, है ना। इसमें क्या बचा हुआ है, अलग अलग शेष जो है बचा हुआ है। अब इसको सरल कैसे करेंगे, देखिए सबसे पहले तो सबसे पहले हमारा काम है, जो भी संख्याएं दी गई है 411 है ना, इसको लिख लेते हैं। तो लिख लीजिए यहाँ पे 411, 684 और 821, है ना। प्रत्येक स्थिति में ठीक है भाग देने पर तीन चार पाँच जो है शेष बचता है, ठीक है। इनको जो है भाग देने पर तीन चार पाँच शेष बचता है, मतलब ये शेष मिल रहा है, है ना। तीन चार पाँच हमारा क्या मिल रहा है, शेष मिल रहा है। तो हमारा मेन जो संख्या है वो कैसे निकल जाएगा, तो यदि मैं इसमें तीन घटा दूं, यदि मैं इसमें चार घटा दूं, यदि मैं इसमें पाँच घटा दूं, ठीक है, तो हमारा जो संख्या है वो मिल जाएगा। तो 411 में तीन घटा दीजिए तो कितना आएगा हमारा, 408, ठीक है। छः सौ चौरासी में चार घटा दीजिए छः सौ अस्सी, आठ सौ इक्कीस है ना, आठ सौ इक्कीस में पाँच घटा दीजिए कितना आएगा, आठ सौ सोलह। तो घटाने के बाद हमारा जो संख्या है वो मिल गया चार सौ आठ, छः सौ अस्सी और आठ सौ सोलह। अब इसका क्या करेंगे अपन, वह बड़ी से बड़ी संख्या पूछा है, मतलब इसका हम क्या करेंगे, इसका निकाल देंगे हम महत्तम समापवर्तक। कौन कौन से का, चार सौ आठ का है ना, छः सौ अस्सी का और आठ सौ सोलह का। हमको निकालना क्या है, HCF, महत्तम समापवर्त जो है निकालनी है, ठीक है। तो कैसे निकालेंगे, देखिए भाग विधि यूज कर लेते हैं अपन। चार सौ आठ है ना, छः सौ अस्सी, ठीक है, छः सौ अस्सी को कर देंगे अपन, तो यहाँ से देखिए कितने बार में जाएगा, हम्म, एक ही बार में जा रहा है, तो ये हो जाएगा चार सौ आठ। घटा दीजिए, अब घटाएंगे यहाँ से तो ये दो बज गया, यहाँ से ये सात बज गया और यहाँ से ये दो बज गया, दो सौ बहत्तर आ गया। अब दो सौ बहत्तर को चार सौ आठ से डिवाइड करेंगे, ठीक है, एक ही बार में जाएगा ये भी, तो ये हो जाएगा दो सौ बहत्तर। देख लीजिए कितना बच गया, ये हो जाएगा छः, फिर ये दस में सात घटाएंगे तो तीन और चार में दो घटाएंगे तो एक, एक सौ छत्तीस आ गया। अब एक सौ छत्तीस को फिर से दो सौ बहत्तर में करेंगे, है ना, तो देख लीजिए कितना बार में जाएगा, दो बार पे जा रहा है पूरा पूरा, दो सौ बहत्तर पूरा पूरा चला गया। मतलब हमारी जो एक सौ छत्तीस वाली संख्या है वो इसको पूरा पूरा डिवाइड कर रहा है, ठीक है। आठ सौ सोलह को भी आप करके देख सकते हैं, एक सौ छत्तीस और यहाँ से आठ सौ सोलह, ठीक ना, क्योंकि दो संख्या लिए थे अपन, तीसरा संख्या करके देखेंगे तो वो भी अगर चला जाता है तो एक सौ छत्तीस आ जाएगा हमारा। आ, देख लीजिए जा रहा है क्या, आ, अगर इसको अपन छः बार में करके देखिए, ठीक है। तो छः छक्का छत्तीस की छः हासिल तीन, छः त्रिक अट्ठारह और इक्कीस हो जाएगा, हासिल दो आया, छः कम छः दो आठ। देख लीजिए पूरा पूरा क्या हो गया, ये विभाजित हो गया। <clears throat> ठीक है, तो 136 हमारा क्या हो जाएगा, बड़ी से बड़ी संख्या हो जाएगी। इसका जो महत्तम समापवर्त है वो कितना आ गया, 136 आ गया। ठीक है, और वही संख्या हमको पूछा था, है ना। पहले अपन क्या किए, इसमें जो भी शेष दिया है इसको घटा दिए, फिर घटाने के बाद जो भी संख्या यहाँ पे हमको प्राप्त हुई उनका हम क्या कर दिए, महत्तम निकाल दिए, तो हमारा 136 आया। तो आंसर हो जाएगा हमारा ए ऑप्शन 136। ठीक है गाइस, इस तरीके से हम जो है सरल करते हैं। आई होप समझ में आ गया होगा। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की ओर। देख लीजिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 12 दिया हुआ है, सेम है ये भी, है ना। क्वेश्चन नंबर 12 दिया हुआ है, वह सबसे बड़ी संख्या ज्ञात कीजिए जो तिरालीस, इक्यानवे और एक सौ तिरासी को विभाजित करे और प्रत्येक स्थिति में शेषफल जो है समान रहे। कुछ नहीं करना है, डायरेक्ट बनानी है आपको, है ना। तो कितना आंसर आएगा ये ज़रूर बताइएगा आप लोग कमेंट में करके, ठीक है, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। सेम टू सेम है सभी, जो है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चलिए अब हम देखते हैं अपना अगला question, question number thirteen. Question number thirteen क्या बोल रहा है, दो संख्याओं का अनुपात कितना है, दो अनुपात तीन है, यदि उनका महत्तम समापवर्त कितना है, पंद्रह है, तो संख्याएं ज्ञात कीजिए। ठीक है, दो संख्याओं का अनुपात हमारा दिया है कितना, दो अनुपात तीन, ठीक है, और उनका महत्तम समापवर्तक यानी H C F, H C F कितना दिया है, पंद्रह दिया है। ठीक है, देखिए कैसे बनाते हैं। अगर मैं दो और तीन को अलग-अलग संख्या मान लेता हूँ, है ना, अनुपात में है फिलहाल ये, अगर मैं दो और तीन को अलग-अलग संख्या मान लूँ तो यदि दो और तीन का मैं महत्तम समापवर्त निकालूँ तो कितना आएगा, एक आएगा, आएगा ना भाई एक, मतलब एक जो है किसके बराबर है, एक जो है किसके बराबर है, पंद्रह के बराबर है, क्योंकि इसका महत्तम समापवर्तक पंद्रह दिया है, है ना। एक जो है किसके बराबर है, पंद्रह, तो दो के बराबर क्या हो जाएगा, दो के बराबर पंद्रह दूनी तीस हो जाएगा, और तीन के बराबर क्या हो जाएगा, पंद्रह तिया पैंतालीस हो जाएगा। तो ये अभीष्ट संख्या हमको मिल गई तीस और पैंतालीस, और यही निकालना था, है ना। संख्याएं ज्ञात कीजिए। कैसे कि अपन अनुपात में लिखे, अनुपात जो दोनों था दो और तीन, इसका अपन महत्तम निकाले एक, और इसका पहले से महत्तम दिया है पंद्रह, तो एक जो है किसके बराबर है, पंद्रह के। ठीक है, तो एक जब पंद्रह के बराबर है तो दो संख्या तीस के बराबर होगी, पंद्रह दूनी तीस, और तीन संख्या पैंतालीस के बराबर होगी, पंद्रह तिया पैंतालीस।
इसलिए हमारा अभिष्ट संख्या कितना हो जाएगा, तीस और पैंतालीस हो जाएगा। ठीक है, बहुत सरल था। चलिए अब हम देखते हैं अपना अगला क्वेश्चन। देखिए सेम टू सेम है ये भी, दो संख्याओं का अनुपात तीन अनुपात चार है, यदि उनका लघुत्तम समापवर्त 180 है तो प्रथम संख्या ज्ञात कीजिए। ठीक है, यहाँ पे लिख लेंगे तीन अनुपात चार। ठीक है, ये स, ये अनुपात में दिया है संख्याओं का, उसका जो है लघुत्तम समापवर्त यानी LCM हमारा कितना दिया हुआ है 180। तो पहले मैं यदि इन दोनों संख्याओं का LCM देखूं तो चार तिया बारह हो जाएगा, है ना, LCM कितना हो जाएगा बारह। अब ये जो बारह है वो किसके बराबर है, 180 के बराबर है। ठीक है, तो बारह जो है 180 के बराबर है, तो यदि मैं एक का देखूं तो एक किसके बराबर होगा, एक सौ अस्सी बटे बारह के बराबर होगा। ठीक है, कटा दीजिए इसको, तो ये हो जाएगा बारह एकम बारह, ठीक है, छः बचा बारह पंचे साठ, पंद्रह बारह में एक सौ अस्सी होता है तो पंद्रह, एक जो है किसके बराबर है, पंद्रह के बराबर। इसलिए अभिष्ट संख्या हमारी क्या हो जाएगी, पंद्रह को तीन से गुणा कर देंगे तो पंद्रह तिया पैंतालीस, और पंद्रह को चार से गुणा करेंगे तो पंद्रह चौक साठ। हमारा क्या पूछा था, प्रथम संख्या ज्ञात कीजिए, तो प्रथम संख्या हमारी कौन सी है, पैंतालीस है, इसलिए हमारा आंसर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा, फोर्टी फाइव। ठीक है, अगर इस पे बड़ी संख्या पूछा रहता तो साठ आंसर हो जाता, अगर इसमें छोटी संख्या पूछा रहता तो पैंतालीस आंसर हो जाता, अगर दूसरी संख्या पूछा रहता तो साठ आंसर हो जाता। तो ऐसे ही क्वेश्चन को अलग-अलग तरीके से घुमा करके पूछा जाता है, है ना, तो इस तरीके से बनाएंगे अपन। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए इसमें दिया हुआ है दो संख्याओं का महत्तम समापवर्त कितना है, पंद्रह है, और उनका लघुत्तम समापवर्त तीन सौ है। यदि एक संख्या साठ है तो दूसरी संख्या क्या होगी। एक फॉर्मूला मैंने बताया था, क्या फॉर्मूला था, पहली संख्या है ना, प्रथम संख्या गुणित दूसरी संख्या है ना, द्वितीय संख्या, पहली संख्या गुणित दूसरी संख्या बराबर उसका LCM गुणित उसका HCF यानी लघुत्तम समापवर्त गुणित महत्तम समापवर्त। ठीक है, देख लीजिए पहली संख्या हमारा दिया है साठ, है ना, पहली संख्या हमारा कितना दिया है, साठ दिया है, गुणित दूसरी संख्या हमारा नहीं दिया है, दूसरी संख्या निकालना है, बराबर LCM कितना दिया है तीन सौ और HCF यानी महत्तम समापवर्त कितना दिया है, पंद्रह दिया है। ठीक है, ये हमारा जो है क्या है, दिया हुआ है। अब अब देखिए दूसरी संख्या निकालना है तो पहले तो कटा दीजिए आप, है ना, या साठ को इधर पक्षांतर करिए तो दूसरी संख्या कितनी हो जाएगी, तीन सौ गुणित पंद्रह बटे साठ, यहाँ से कटा दीजिए पंद्रह एकम पंद्रह चौक साठ, फिर तीन सौ को चार से भाग कर देंगे तो यहाँ से चार सत्ते अट्ठाईस और चार पंचे बीस, तो कितना आ गया? सेवेंटी फाइव आ गया। इसलिए हमारी दूसरी संख्या कितनी आ गई? पचहत्तर आ गई। ठीक है गाइस, तो ऐसे जो है बनाते हैं, सी ऑप्शन सही हो जाएगा आपका। चलिए ये तो हो गया बहुत सरल सीधा सूत्र में रखने वाला। अब इसके बाद देखते हैं, हाँ ये देखिए, यदि नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, यदि दो संख्याओं का महत्तम समापवर्त कितना है? आठ है, तब निम्नलिखित में से कौन सी संख्या उसका लघुत्तम समापवर्त जो है नहीं हो सकती है ना, नहीं हो सकती ऐसा बोला है। तो देख लीजिए, किसी भी संख्या का यदि हमको महत्तम समापवर्त दिया हुआ है आठ, ठीक है, तो उसका लघुत्तम नहीं हो सकती बोला है। ये जो महत्तम होता है वो कैसे होता है? पद में कॉमन एवं छोटी घात, मतलब उसमें जो एक संख्या होती है जो सभी में कॉमन रहती है, है ना। LCM क्या होता है? LCM उसका गुणज होता है, है ना। LCM क्या होता है? उसका गुणज होता है, ठीक है, उसका क्या होता है? गुणज होता है। मतलब यदि मैं आठ का देखूं, है ना, तो आठ का यदि मैं देखूं तो ये जो सारे ऑप्शन दिए हुए हैं ये जो है सभी इसका क्या होना चाहिए? गुणज होना चाहिए। लेकिन यहाँ पे पूछा है कि लघुत्तम समापवर्त नहीं हो सकती, मतलब कोई एक ऐसा ऑप्शन होगा जो क्या होगा, आठ का गुणज नहीं होगा। तो देख लीजिए, बना के देखते हैं सबको डिवाइड करके कौन सी संख्या है जो इसका गुणज नहीं आ रही है। तो बत्तीस को कटाएंगे सबसे पहले, तो आठ चौक बत्तीस कट जा रहा है, मतलब ये ऑप्शन नहीं आएगा, मतलब ये इसका गुणज है। छप्पन को कटाएंगे आठ सत्ते छप्पन, ये भी कट जा रहा है तो ये ऑप्शन नहीं आएगा, ठीक है। आठ अट्ठे चौंसठ, ये भी कट जा रहा है, हमारा ये ऑप्शन नहीं होगा। इसको देखिए आठ निया बहत्तर होता है, है ना, नहीं कट रहा है, मतलब डी क्या हो जाएगा, इसका लघुत्तम समापवर्त नहीं हो सकता। यही बतानी थी अपने को, तो इसका आंसर आ जाएगा डी। ठीक है दोस्तों, इस तरीके से बनाएंगे अपन। चलिए अब इसके बाद देखते हैं अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, यदि दो संख्याओं का अंतर चौबीस है, है ना, यदि क्या दिया है, दो संख्याओं का अंतर चौबीस है तथा उनका महत्तम समापवर्त बारह है, संख्याओं के ऐसे कितने जोड़े संभव हैं। ठीक है, ऐसे संख्याओं के कितने जोड़े संभव है ये हमको बतानी है। चलिए इसको देख लेते हैं। तो देखिए, इससे इसको देखने के पहले थोड़ा सा एक पॉइंट मैं यहाँ पे लिखना चाहूँगा।
देखिए कौन सा पॉइंट है वो नोट कर सकते हैं, ठीक है। पहला पॉइंट है हमारा, यदि योग या अंतर में हमको जोड़े पूछे जाएं, ठीक है, यदि हमको योग में या अंतर में, है ना, यदि हमको योग में या अंतर में, ठीक है, संभावित जोड़े पूछे जाए, योग या अंतर में यदि हमको संभावित जोड़े पूछे जाए, तब हमको कैसे करना है, जो भी योग या अंतर होगा, ठीक है, जो भी योग या अंतर दिया होगा उसमें अपन डिवाइड कर देंगे किसको, जो भी महत्तम समापवर्त्य दिया रहेगा, है ना, ठीक है। ये तो हो गया योग और अंतर के लिए। दूसरा, दूसरा इसी में पूछ सकता है गुणनफल में, है ना, इसमें गुणनफल में भी पूछ सकता है। गुणनफल में, गुणनफल में अगर दिया है तब हम कैसे करेंगे, जो भी गुणनफल रहेगा, ठीक है, जैसे यहाँ पे अंतर पूछा है, है ना, तो यहाँ पे ऐसे गुणनफल 24 है ऐसे बोल देगा, तो जो भी गुणनफल रहेगा उसको अपन क्या करेंगे, जितना भी हमको LCM दिया जाएगा और जितना भी HCF दिया जाएगा, यानी महत्तम लघुत्तम दिया जाएगा, उनका भी गुणनफल से हम क्या कर देंगे, डिवाइड कर देंगे, ठीक है। और तीसरा कंडीशन, यदि हमको लघुत्तम समापवर्त और महत्तम समापवर्त पर संभावित जोड़े पूछा जाए, यदि हमको LCM और HCF पर यदि क्या पूछा जाए, संभावित जोड़े पूछा जाए, ठीक है, LCM और HCF पर जो है संभावित जोड़े पूछा जाए, ठीक है, तब हम क्या करेंगे, जो भी LCM रहेगा, जो भी लघुत्तम समापवर्त रहेगा, उसको अपन महत्तम समापवर्त के साथ डिवाइड कर देंगे। तो ये तीन कंडीशन आप याद रखिएगा, चाहे तो नोट कर सकते हैं या इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, ठीक है। सबसे पहले यदि योग या अंतर दिया है, है ना, यदि योग या अंतर दिया है तो हम क्या करेंगे, योग या अंतर को महत्तम से क्या कर देंगे, डिवाइड कर देंगे, ठीक है। योग या अंतर को क्या करेंगे, महत्तम से डिवाइड कर देंगे। यदि गुणनफल में दिया हुआ है, है ना, यदि गुणनफल में दिया हुआ है प्रश्न में, तो गुणनफल में लघुत्तम और महत्तम के गुणन को जो है डिवाइड कर देंगे। और यदि HCF और LCM दिया हुआ है तब हम LCM बटे HCF करेंगे। तो देखिए यहाँ पे क्या दिया हुआ है, दो संख्याओं का अंतर, तो ये अंतर में दिया हुआ है हमारा, है ना, कितना है, 24 है, और उनका मसा 12 है, ठीक है। तो मैंने बताया कि अगर अंतर या योग में दिया हो तो योग या अंतर को लिखेंगे, यानी योग या अंतर हमारा कितना हो जाएगा, 24, और उनका महत्तम समापवर्त कितना है, 12 है, तो इसको डिवाइड कर देंगे तो कितना हो जाएगा, 12 दूनी 24, कितना आ रहा है, 2 आ रहा है।
ठीक है, कितना आ रहा है, दो आ रहा है, तो यही क्या हो जाएगा, उसका संभावित जोड़ा हो जाएगा। ठीक है, यही क्या हो जाएगा, उसका संभावित जोड़ा हो जाएगा। अब अब दो कंडीशन मिला हमको, ठीक है, उसका जोड़ा प्राप्त करने के लिए कितना कंडीशन मिला हमको, दो कंडीशन मिला। अब दो प्राप्त करने के लिए, दो प्राप्त करने के लिए, दो प्राप्त करने के लिए देखिए याद रखिएगा, डिवाइड करेंगे अपन, यहाँ पे जो भी संख्या आएगी वह उसका कंडीशन हो जाएगा कि इतना जो है हम प्राप्त कर सकते हैं। दो प्राप्त करने के लिए, ठीक है, दो प्राप्त करने के लिए कितने जोड़े बन सकते हैं, ठीक है, तो कितने प्रकार के जोड़े बन सकते हैं दो प्राप्त करने के लिए, आ, देख लीजिए। पहला तो बन सकता है तीन माइनस वन, है ना, तीन में एक घटाएंगे तो बनेगा, तो ये एक जोड़ा बन सकता है, ठीक है। दूसरा क्या बन सकता है, पाँच माइनस तीन, तो ये भी जो है दो ही मिलता है हमारा। और तीसरा क्या बन सकता है, सात माइनस पाँच, ये भी हमारा क्या बन सकता है, दो जो है बन सकते हैं, ठीक है। और छः माइनस चार भी बन सकता है हमारा, छः माइनस चार ये भी हमारा दो बन सकता है। मतलब बहुत सारी ऐसी कंडीशंस आएंगी जिनसे हम दो जो है बना सकते हैं, है ना। ऐसा कोई बेसिक कंडीशन नहीं आएगा कि केवल इन्हीं को घटाएं तो हमारा दो जो है प्राप्त हो। मतलब इसके बहुत सारे कंडीशन हैं, बहुत सारे संभव जोड़े बन सकते हैं, मतलब इसका अनंत जो है बन सकता है। इसका क्या बन सकता है, अनंत जो है जोड़े बनाए जा सकते हैं, जिसका अंतर क्या हो, दो आए, ठीक है। जिसका अंतर क्या आए, क्योंकि अंतर दिया था यहाँ पे इसलिए हम अंतर में निकालेंगे, है ना। तो दो कंडीशन हमको मिला था, मतलब जिसका अंतर जो है दो आना चाहिए, ये कंडीशन हमको मिला था, ठीक है। तो दो आने के लिए बहुत सारी कंडीशन जो है ये फॉलो कर रहा है, इसलिए हमारा क्या हो जाएगा, इसका जो संभावित जोड़ों की संख्या है वो क्या हो जाएगी, अनंत हो जाएगी, ठीक है। तो ऐसे जो है सरल करते हैं, ठीक है दोस्तों। इसके बाद आता है नेक्स्ट हमारा अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अट्ठारह। देखिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ऐसे क्वेश्चन जो है पूछे जाते हैं अक्सर एग्जाम में। देखिए तीन घंटियां क्रमशः पंद्रह, बीस और पच्चीस मिनट के अंतराल में बजती है। प्रातः नौ बजे एक साथ बजने के बाद पुनः एक साथ कब बजेंगी, ठीक है, पुनः एक साथ कब बजेंगी ये हमको बतानी है। तीन घंटियां पंद्रह, बीस और पच्चीस मिनट के अंतराल में जो है क्या करती है, बजती है, ठीक है। देखिए ऐसे क्वेश्चंस को जनरली क्या क्या आता है, ऐसे क्वेश्चन जब भी आती है तो उसका हम LCM निकालते हैं, है ना। उसका हम क्या निकालते हैं, LCM. तो आप निकाल दीजिए पंद्रह, बीस और पच्चीस का LCM, ठीक है। पंद्रह, बीस और पच्चीस का हमको क्या निकालना है, लघुत्तम निकालना है, LCM निकालनी है, ठीक है। तो कैसे निकाल देते हैं, तो ये हो जाएगा पंद्रह का यदि हम देखें तो तीन गुणित पाँच हो जाएगा, है ना। बीस का यदि हम देखें तो आ, दो गुणित दो गुणित पाँच, है ना। पच्चीस का यदि हम देखें तो पाँच गुणित पाँच, ठीक है, ऐसे निकालते हैं। अब दो की जाति में चार हो जाएगा गुणित पाँच की जाति में पाँच गुणित पाँच हो जाएगा और तीन की जाति में तीन हो जाएगा। तो यहाँ से पाँच पचे पच्चीस, पच्चीस चौक सौ और सौ तिया तीन सौ, तो इसलिए यहाँ से हमारा LCM कितना आ गया, तीन सौ आ गया, ठीक है। हमारा LCM कितना आ गया यहाँ पे, तीन सौ आ गया, तो तीन सौ लिख लीजिए यहाँ पे, ठीक है। अब अब फिर से क्या बोला है कि आ, प्रातः नौ बजे एक साथ बजने के बाद पुनः एक साथ कब बजेंगी, है ना। तीन घंटियाँ है जो पंद्रह, बीस और पच्चीस मिनट के अंतराल में बजती है। तो ये सभी मिनट में दिए हैं, तो हमारा LCM भी किसमें आएगा, मिनट में आएगा, है ना। LCM भी हमारा किसमें आएगा, मिनट में आएगा। तो सबसे पहले आप चेंज कर लीजिए तीन सौ मिनट को, तीन सौ मिनट को घंटे में चेंज कर लीजिए। तो कैसे चेंज करेंगे, साठ से डिवाइड कर देंगे, तीन सौ बटे साठ, तो यहाँ से कितना आ जाएगा, पाँच घंटे आ जाएगा, है ना। कितना आ गया यहाँ पे, पाँच घंटे, ठीक है। पाँच घंटे मतलब पाँच घंटे बाद फिर से क्या होंगी, एक साथ बजेंगी। तो अभी प्रातः नौ बजे एक साथ बजती है, है ना। अभी सभी घंटियाँ कितना बजे, प्रातः नौ बजे, है ना, प्रातः नौ बजे क्या करती है, एक साथ बजती है। तो पाँच घंटे बाद फिर से ये बजेगी, तो नौ से पाँच घंटे बाद देख लीजिए कितना आएगा, दस, ग्यारह, बारह, है ना। उसके बाद एक और दो, मतलब दो बजे, दो बजे दोपहर में ये एक साथ बजेंगी, ठीक है। दो बजे क्या होंगी, फिर से जो है एक साथ बजेंगी, ठीक है। अब अब थोड़ा सा ये जान लेते हैं कि पूर्वाह्न और अपराह्न होता क्या चीज़ है, है ना। कंफ्यूजन रहता है बहुत सारे लोगों में। देखिए दो बजे दोपहर में, है ना, दोपहर, दोपहर जो रहता है, दोपहर जिसको अपन पीएम कहते हैं, है ना, मतलब बारह बजे दोपहर से लेकर के रात के बारह बजे तक, इसको अपन पीएम बोलते हैं, है ना। तो और इसको हिंदी में जो है, हिंदी में क्या बोल दिया जाता है, हिंदी में बोल दिया जाता है इसको अपराह्न। क्या बोल दिया जाता है इसको, अपराह्न।
अपराह्न, ठीक है। इसी तरीके से 12 ए एम, ठीक है, रात 12 से दिन के 12 बजे तक, ठीक है, उसको बोलते हैं अपन ए एम, उसको अपन क्या बोलते हैं, ए एम बोलते हैं। इसको बोला जाता है पूर्वाह्न, पूर्वाह्न, ठीक है। तो हमारा दो बजे दोपहर में आ रहा है, मतलब पीएम में आ रहा है, इसलिए हमारा क्या हो जाएगा, अपराह्न हो जाएगा। तो ध्यान रखिएगा इसको, ये क्या हो जाएगा, बी ऑप्शन, अपराह्न दो बजे, ठीक है, अपराह्न दो बजे, ठीक है दोस्तों। तो इस तरीके से हम क्या करेंगे, बनाएंगे। चलिए इसके बाद अपन नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर उन्नीस, उन्नीस क्या बोला गया है, तीन विभिन्न चौराहों पर ट्रैफिक लाइट प्रत्येक क्रमशः 48 सेकंड, बहत्तर सेकंड और 108 सेकंड के बाद बदलते हैं। यदि वे एक साथ आठ बज के बीस मिनट में एक समय, समय पर एक साथ बदलती है तो फिर से अब ये कितना जो है एक साथ बदलेगी। सेम है, आप सबसे पहले क्या करेंगे, 48, बहत्तर और 108 का क्या निकालेंगे, LCM निकालेंगे। LCM निकालने के बाद जो भी आएगा उसको इस समय में, ये सेकंड में आएगा, LCM निकालेंगे तो जो भी आएगा वो सेकंड में आएगा। इसको आप जो है मिनट घंटे में चेंज करिएगा, उसके बाद उसको इसके साथ जोड़ दीजिएगा, फिर जो भी आएगा उपरोक्त आंसर होगा, ठीक है। बना के देखिएगा, 19 नंबर को भी बताइएगा कितना कितना आया आंसर, ठीक है दोस्तों। इसके बाद नेक्स्ट देखते हैं बीस नंबर क्वेश्चन, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 20 देखिए, इसमें क्या बोला गया है, उस लंबे टेप का निर्धारण करें जिसका उपयोग 3 मीटर 48 सेंटीमीटर, 4 मीटर 6 सेंटीमीटर और 5 मीटर 22 सेंटीमीटर की लंबाई को मापने के लिए किया जा सकता है। उस लंबे टेप का निर्धारण करें, ठीक है। मतलब अधिक से अधिक ये बोला गया है, मतलब हमको क्या निकालने है यहाँ पे, महत्तम समापवर्त निकालनी है, HCF जो है निकालनी है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो 3 मीटर 48 सेंटीमीटर, ठीक है, क्या क्या दिया है, 3 मीटर 48 सेंटीमीटर है ना, 4 मीटर 6 सेंटीमीटर, ठीक है, 5 मीटर 22 सेंटीमीटर। सबका क्या निकालना है हमको, HCF जो है निकालनी है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसको, इसको अपन लिख सकते हैं 348 सेंटीमीटर, इसको अपन लिख सकते हैं 406 सेंटीमीटर और इसको अपन लिख सकते हैं 522 सेंटीमीटर। बस अब निकाल देनी है इसका HCF, ठीक है, HCF निकाल देनी है। तो भाग विधि से निकाल लीजिए, 348 को 406 से भाग करेंगे सबसे पहले, एक बार में जाएगा तो हो जाएगा 348, घटा देंगे तो 16 में 8 घटाएंगे तो 8, और यहाँ से ये हो जाएगा 5, तो अंठावन आ गया। अब अंठावन को 348 से डिवाइड करेंगे, ठीक है, छः बार में जाएगा छः अठे छः बार में जाएगा छः अठे अड़तालीस की आठ हासिल चार, छः पंच छः तीस, चार चौंतीस, तो ये पूरा डिवाइड हो जाएगा, मतलब 58 में डिवाइड हो गया। अब इस 58 को अपन क्या करेंगे, 522 के साथ भी डिवाइड करके देखेंगे। 522 के साथ डिवाइड करेंगे तो देखिए कितने बार में जाएगा, नौ बार में। नौ बार में करके देखते हैं, नौ अट्ठे बहत्तर की दो हासिल सात, ठीक है, नौ पंच छः पैंतालीस, पैंतालीस और सात बावन, कट गया पूरा, है ना। तो ये 58 जो है तीनों को जो है सही तरीके से काट रहा है, इसलिए 58 क्या हो जाएगा, इसका महत्तम समापवर्त हो जाएगा। और ये सेंटीमीटर में इसको अपन चेंज कर दिए थे, इसलिए ये क्या हो जाएगा 58 सेंटीमीटर। यही हमारा अभिष्ट क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। देख लीजिए, वह लंबे से लंबा है ना, वह लंबा टेप का निर्धारण करें जिसका जो है इतने इतने से लंबाई को मापने के लिए उपयोग किया जा सकता है। तो हमारा कितना आ जाएगा, 58 सेंटीमीटर आ जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो इस तरीके से जो है लघुत्तम समापवर्त और महत्तम समापवर्त जो है का चैप्टर आज जो है ख़त्म होता है, है ना। बहुत सारे क्वेश्चंस जो है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हमने किए हुए हैं। ठीक है, तो आप लोग बिल्कुल प्रैक्टिस करिए और हो सके तो कुछ और क्वेश्चन जो है आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, अगर आपको ये सेशन अच्छा लगा होगा तो बिल्कुल लाइक शेयर ज़रूर करिएगा और अपने दोस्तों को भी शेयर करिएगा जो कि शिक्षक भर्ती की तैयारी कर रहे हैं। ठीक है, बहुत सारे अभी आरक्षण वगैरह के मुद्दे के चलते जो है भर्ती प्रक्रिया आ नहीं पा रही है। बस आप तैयारी करते जाइए, ठीक है, अपना तैयारी ज़रूर रखिए, नोटिफिकेशन आएगा तभी हम तैयारी करेंगे ऐसा मत सोचिए। ठीक है, तैयारी करते रहिए, प्रैक्टिस करते रहिए, जितना अधिक से अधिक प्रैक्टिस करेंगे है ना, चांसेस उतना ज़्यादा आपका एक पोस्ट लेने का बढ़ जाएगा। ठीक है, मिलते हैं कल एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद, गुड नाइट।